Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों 6 सितंबर की थर्ड शिफ्ट आपकी कंप्लीट हो चुकी है SSC MTS exam की। तो आज की थर्ड शिफ्ट में आपके जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम उनको इस वीडियो में कवर करेंगे। ये सभी क्वेश्चंस 100% रियल क्वेश्चंस हैं। जो क्वेश्चंस आज की शिफ्ट में आपके बने हैं उन्हीं क्वेश्चंस को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। जो एनालिसिस की वीडियोस रहेंगी, अगर आपको उनकी फ्री में पीडीएफ चाहिए तो हमारा Telegram Group है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। आप डिस्क्रिप्शन में जाके Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे आपको सारी शिफ्ट की एनालिसिस की पीडीएफ मिल जाएंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया, who won the most award in Kathak dance form. तो कथक नृत्य में जो सर्वाधिक पुरस्कार जीते हैं वो किसने जीते हैं, इस टाइप का कोई क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जिसमें बिरजू महाराज आपके ऑप्शन में थे जो आपके कथक से रिलेटेड रहेंगे। तो बिरजू महाराज इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। यहाँ पे डांसर्स की बात करी गई है, कथक से रिलेटेड बिरजू महाराज हो जाएंगे आपके। पिछली शिफ्ट में भी, सेकंड शिफ्ट में भी आपसे पूछा गया था कि बिरजू महाराज कौन से डांस फॉर्म से रिलेटेड हैं, उसमें आपका कथक आंसर था। अगर रुक्मिणी देवी अरुंदले पूछा जाए तो भरतनाट्यम से हैं, केलुचरण महापात्रा उड़ीसी से, गुरु बिपिन सिंह मणिपुरी से, वेम्पति चिन्ना सत्यम कुचिपुड़ी से, पद्म सुब्रमण्यम भरतनाट्यम से, मृणालिनी साराभाई कथकली और भरतनाट्यम से, शोभना नारायण कथक से, सोनल मानसिंह भरतनाट्यम से उड़ीसी से, श्रीमंता शंकरदेव सत्रिया से, के के अम्मा और कनक रेले मोहिनीअट्टम से, राजा रेड्डी और राधा रेड्डी कुचिपुड़ी से, माधवी मुदगल उड़ीसी से और गोपी कृष्ण कथक से संबंधित आपकी हो जाएंगी। बाकी 100 क्वेश्चन की सेपरेट वीडियो मिलेगी आपको फेमस डांसर्स की, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑल STATIC GK topic के नाम से एक Playlist मिल जाएगी, उसमें आपको सारे टॉपिक की सेपरेट वीडियो प्रोवाइडेड है। आज की तीनों शिफ्ट में dancers related to dance form topic से क्वेश्चन देखने को मिले हैं। जो पिछली शिफ्ट रहेगी उसमें 2 से 3 क्वेश्चन बने थे डांसर्स के, तो इसलिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा। आपसे फिर ऑटोबायोग्राफी से दोबारा क्वेश्चन पूछ लिया गया, fall of a sparrow is the autobiography of. तो फॉल ऑफ अ स्पैरो किसकी आत्मकथा है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया, जिसमें सलीम अली आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। ऑटोबायोग्राफी से भी लगातार एग्जाम्स में क्वेश्चन बन रहे हैं, हर शिफ्ट में 2 से 3 क्वेश्चन मिनिमम ऑटोबायोग्राफी और बुक्स एंड ऑथर के मिला के बन रहे हैं। अगर ऑटोबायोग्राफी की हम बात करें, टेस्ट ऑफ माय लाइफ है युवराज सिंह की, एन ऑटोबायोग्राफी जवाहरलाल नेहरू की, wings of fire APJ Abdul Kalam की, एस अगेंस्ट ऑड्स सानिया मिर्जा की, playing it my way Sachin Tendulkar की, a shot at history Abhinav Bindra की, the race of my life Milkha Singh की, सिक्स मशीन क्रिस गेल की, कॉन्ट्रोवर्शियली योर्स शोएब अख्तर की, 281 एंड बियॉन्ड वीवीएस लक्ष्मण की, अनफिनिश्ड अ मेमोर प्रियंका चोपड़ा की, long walk to freedom Nelson Mandela की, dreams from my father Barack Obama की, freedom in exile Dalai Lama की, truth love and a little malice Khushwant Singh की ऑटोबायोग्राफी हो जाएगी। बाकी ऑटोबायोग्राफी की भी 100 क्वेश्चन की सेपरेट वीडियो चैनल पे आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड है।
अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि सिर्फ सेवेंटी नाइन रुपीज़ में आपको एक ई बुक प्रोवाइड कराई जा रही है जिसमें टोटल एट मंथ के, लास्ट एट मंथ के करंट अफेयर आपको मिल रहे हैं। मतलब 2023 का कंप्लीट करंट अफेयर आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है सिर्फ सेवेंटी नाइन रुपीज़ में, और ये फुल एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के साथ होगा। जो स्टैटिक इंफॉर्मेशन है वो भी आपको पूरी तरीके से प्रोवाइड कराई जा रही है। बिल्कुल गेम चेंजर ई बुक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2000 प्लस करंट अफेयर के क्वेश्चंस आपको इसमें मिलेंगे। जनवरी से लेके अगस्त 2023 के सारे करंट अफेयर के क्वेश्चन इसमें आपको कवर करा दिए गए हैं। और जितने भी हर शिफ्ट में तीन से चार क्वेश्चन मिनिमम पूछे जा रहे हैं आपके करंट अफेयर के, स्पोर्ट्स के हो गए और बाकी स्कीम से रिलेटेड हो गए, तो वो सभी क्वेश्चन आपको इस ई बुक में मिल जाएंगे। ये अवेलेबल कराई गई है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको डाउनलोडिंग में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर हमको डायरेक्टली मेल भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who among is a famous santoor player? निम्नलिखित में से कौन एक प्रसिद्ध संतूर वादक हैं? तो पंडित शिव कुमार शर्मा इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। जो म्यूजिशियन है रिलेटेड टू म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, ये टॉपिक आपका रहेगा जिससे ये क्वेश्चन पूछा गया है। दो से तीन क्वेश्चन आज की शिफ्ट में म्यूजिशियन से भी आपके देखने को मिले हैं। पंडित रविशंकर सितार प्ले करते हैं, पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर प्ले करते हैं, सजाद हुसैन सुरबहर प्ले करते हैं, जिया मोहिद्दीन खान बीना प्ले करते हैं, असद अली खान रुद्रवीणा, पंडित विश्व मोहन भट्ट ये मोहन वीणा के इन्वेंटर हैं, शकूर खान और पंडित रामनारायण सारंगी प्ले करते हैं, ब्रजभूषण काबरा गिटार प्ले करते हैं, कृष्ण राम चौधरी और अली अहमद हुसैन शहनाई प्ले करते हैं, हरि प्रसाद चौरसिया और पन्नालाल घोष फ्लूट प्ले करते हैं, जाकिर हुसैन, अल्लाह राखा, सबीर खान और पंडित किशन महाराज तबला प्ले करते हैं, बुद्ध आदित्य मुखर्जी सितार प्ले करते हैं और रमेश मिश्रा सारंगी प्ले करते हैं। ये सब आपके बहुत इंपॉर्टेंट फेमस म्यूजिशियंस हैं जो आगे की शिफ्ट में भी आपको देखने को मिल सकते हैं। 120 क्वेश्चंस की सेपरेट म्यूजिशियंस की वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन आपसे डांस फॉर्म से पूछा गया। डांस फॉर्म से भी हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन जरूर पढ़ना है आपका। तो Rikhampara is a traditional dance form of which state? तो रिखमपाड़ा जो है ये एक राज्य का, कौन से राज्य का नृत्य है? तो इसमें अरुणाचल प्रदेश इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। अगर कुछ इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म्स की हम बात करें तो कजरी डांस है उत्तर प्रदेश से, लुद्दी डांस पंजाब से, अंकिया नट आसाम से, लेजिम डांस महाराष्ट्र से, जाता जतिन बिहार से, रौफ जम्मू कश्मीर से, भरतनाट्यम तमिलनाडु से, गिद्दा है पंजाब से, डोमकच झारखंड से, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश से, मोहिनीअट्टम है केरला से, सत्रिय आसाम से, भवई रहेगा गुजरात राजस्थान से, यक्षगाना कर्नाटका का डांस फॉर्म हो जाएगा। तो ये डांसेज हैं आपके जो आपको और याद रखने हैं। बाकी पूरा टॉपिक को कवर करने के लिए जो सेपरेट टॉपिक की वीडियो है वो आपको चैनल पे जरूर मिलेंगी, आप उनको बिल्कुल भी मिस मत करना।
फिर स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आपका पूछा गया। अभी तक जो हमने पांच क्वेश्चन कवर करे हैं ये आपके पांच टॉपिक्स रहेंगे जो आपको फुल डिटेल में कवर करने हैं। सेपरेट वीडियो मिलेंगी आपको। ये पांच क्वेश्चन आपके पांच फिक्स हो चुके हैं जिनकी आगे भी शिफ्ट है उसमें भी आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये जो टॉपिक्स हैं इनसे ज़्यादातर हर शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो men's hockey junior Asia cup 2023 runner up country आपसे पूछी गई। तो पुरुष हॉकी जूनियर एशिया कप जो हुआ है 2023 का, उसमें उपविजेता देश आपसे पूछा गया, जो पाकिस्तान आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था, जिसको जीता गया था इंडिया के द्वारा और इंडिया का ये फोर्थ टाइटल रहेगा। जितने भी स्पोर्ट्स 2023 में आपके ऑर्गेनाइज हुए हैं वो सब हमने जो हमारी ई बुक है लास्ट एट मंथ करंट अफेयर की, उसमें सारे कवर हैं आपके 2023 के, आप उसको देख सकते हैं, वरना सेपरेट आपको स्पोर्ट्स की वीडियो भी मिल जाएगी, आप उसको भी देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका स्पोर्ट्स से हर शिफ्ट में मिनिमम दो से तीन क्वेश्चन जरूर देखने को मिल रहे हैं। एफआईएच मेंस हॉकी भी आपसे पूछा जा सकता है, जिसको होस्ट किया भुवनेश्वर और रुड़कीला उड़ीसा ने। चैंपियन रहा इसमें जर्मनी, रनर अप रहा बेल्जियम, थर्ड प्लेस पे नीदरलैंड रहा। फाइनल मैच कलिंग स्टेडियम भुवनेश्वर में खेला गया। सबसे ज्यादा स्कोर जेरेमी हेवर्स जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं उन्होंने किए। बेस्ट प्लेयर रहे निकलस वेलन, जर्मनी से बिलोंग करते हैं। बेस्ट गोलकीपर हैं विंसेंट वेनेश, बेल्जियम से। बेस्ट यंग प्लेयर हैं मुस्तफ़ा कैसीम, साउथ अफ्रीका से। 2018 की जो चैंपियन रहा वो बेल्जियम रहा। 2016 का होस्ट किया जाएगा बेल्जियम और नीदरलैंड के द्वारा। तो ये आपका मेंस हॉकी टूर्नामेंट की यहाँ पे बात की जा रही है वर्ल्ड कप की 2023 की। बाकी जितने भी स्पोर्ट्स के टूर्नामेंट हुए हैं 2023 में वो बिल्कुल आपके टिप्स पे होने चाहिए। Me Dam Me Phi is a festival from which state of India? तो मी डेम मी फी भारत के किस राज्य का त्योहार है? तो इसमें आसाम इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपसे फेस्टिवल से भी लगातार क्वेश्चन बन रहे हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, the permanent settlement was brought into effect in, आपसे पूछा गया जो परमानेंट सेटलमेंट आया था, परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल, वो आपका कौन से ईयर में आया था? तो 1793 इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था और लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा इसको लाया गया था। अब यहाँ पे गवर्नर जनरल रहेंगे आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस। अगर हम इससे रिलेटेड कुछ बात करें तो जो गवर्नर जनरल्स हैं हमारे उनको एक बार देख लेते हैं। इसमें हमारा सेकंड क्वेश्चन ये रहेगा कि introduction of permanent settlement in Bengal 1793 में लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल को 1784 में स्टैब्लिश किया गया था वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा। फोर्ट विलियम कॉलेज 1800 में स्टैब्लिश हुआ लॉर्ड वेलिस्ले के द्वारा। एनेक्सेशन ऑफ अवध हुआ 1856 में लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को 1856 में इंट्रोड्यूस किया था लॉर्ड डलहौजी ने। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को लॉन्च किया गया 1878 में लॉर्ड लिटोन के टाइम पे। पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905 में हुआ लॉर्ड कुर्जोन के टाइम पे।
मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट को लॉन्च किया गया 1909 में लॉर्ड मिंटो के टाइम पे। मोन्टागू कैम्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट को लॉन्च किया गया 1919 में लॉर्ड कैम्सफोर्ड के टाइम पे। Government of India act 1935 launch हुआ था लॉर्ड वेलिंगटन के टाइम पे। इंडियन मेडिकल सर्विसेज को 1856 में स्टैब्लिश किया गया लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा को 1857 में स्टैब्लिश किया गया था लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे। तो ये हमारे कुछ गवर्नर जनरल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इस्टेब्लिशमेंट आपकी हो जाएंगी जो आगे एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगी। फिर एक क्वेश्चन और आपसे म्यूजिशियन से आज पूछा गया कि Hari Prasad Chaurasia is related to which musical instrument. Hari Prasad Chaurasia का संबंध आपका किस वाद्य यंत्र से है? तो ये आपका फ्लूट प्ले करते हैं। Who has the authority to nominate members to Rajya Sabha? तो आप सबको पता है राज्यसभा में जो मेंबर्स को मनोनीत किया जाता है वो किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। राज्यसभा में, लोकसभा में किया जाता है, वो आपके प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं मेंबर्स को। Who is the author of the book Pinjar? तो पिंजर जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखी गई? तो अमृता प्रीतम इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। बुक्स एंड ऑथर का एक क्वेश्चन बना है आपका और एक ऑटोबायोग्राफी का क्वेश्चन बना है। तो दो क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके दस क्वेश्चन में से, बाकी और भी ज्यादा हो सकते हैं क्वेश्चंस जो आपके बुक्स एंड ऑथर या ऑटोबायोग्राफी से पूछे गए हों, तो मिनिमम दो या तीन क्वेश्चन तो आपके बन रहे हैं। अगर कुछ बुक्स की हम बात करें तो फ्रीडम बिहाइंड बार्स है किरण बेदी की, नेक ट्रायंगल बलवंत गार्गी की, the struggle in my life Nelson Mandela की, straight from the heart Kapil Dev की, Swami and friend R K Narayan की है और आर के नारायण की एक और बुक रहेगी दी गाइड, और दी गाइड जो बुक है इनकी वो ऑलरेडी दो से तीन बार अभी तक आपकी नौ से दस शिफ्ट में पूछी जा चुकी है। The man who knew infinity Ramanujan की बायोग्राफी रहेगी, रॉबर्ट कैनिंगेल के द्वारा लिखी गई है। वी इंडियंस और ट्रेन टू पाकिस्तान है खुशवंत सिंह की, अ सुटेबल बॉय है विक्रम सेठ की, रक्त कराबी और गीतांजलि रविन्द्रनाथ टैगोर की, a voice for freedom Nayantara Sahgal की, Kashmir behind the veils M J Akbar की, सैटनिक वर्सेस सलमान रुश्दी की, मिडनाइट चिल्ड्रन भी सलमान रुश्दी की ही है, the God of small things Arundhati Roy की, मधुशाला हरिवंश राय बच्चन की और the blind assassin Margaret Atwood की आपकी बुक हो जाएगी। इसके बाद एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया आर्टिकल से रिलेटेड। पिछली शिफ्ट में भी दो से तीन क्वेश्चन आर्टिकल से बने थे, आज की शिफ्ट में थर्ड शिफ्ट में भी पूछा गया है। तो citizens the citizens the right to move freely throughout the territory of India comes under which article of the Indian constitution. तो कोई भी नागरिक है वो फ्रीली स्वतंत्रता आपका घूम सकता है भारत की टेरिटरी में, तो ये आपका कौन से अनुच्छेद में आता है? तो नाइनटीन, आर्टिकल 19 का जो क्लॉज 1 रहेगा उसमें आपका बताया गया है इस बारे में। तो इसमें आपका आर्टिकल 19 1 क्लॉज आपका करेक्ट आंसर था।
एक क्वेश्चन फिर आपसे पूछा गया, who was the chairman of the MSP committee. तो चेयरमैन कौन था कमेटी का जो कि एमएसपी पे बनाई गई थी? तो उसमें आपका करेक्ट आंसर था संजय अग्रवाल। संजय अग्रवाल आपसे पूछे गए थे। अब यहाँ पे आर्टिकल जो 19 है हमारा, उसकी बात करी गई है। इसमें आपके अलग अलग क्लॉज आते हैं। पार्ट थर्ड का ये पार्ट रहेगा फंडामेंटल राइट्स का, आर्टिकल 12 से 35 के बीच में। तो एक बार इसको कवर कर लेते हैं क्योंकि पिछला जो आपका 2022 का एग्जाम हुआ था उसमें बहुत ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिले थे। तो आर्टिकल 91 ए में आता है all citizen shall have the right to freedom of speech and expression. 19 B में आता है all citizens to have the right to assemble peacefully peacefully and without arms. 19 C में आता है आपका right to form association and union. 19 D में आता है right to move freely throughout the territory of India. तो यहाँ पे आपका 19 डी आपको ऑप्शन में मिला होगा, 19 डी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ये थोड़ा सा गलत हो गया है, 19 डी आपका करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा। फिर 19 डी में आपके पास राइट होता है to reside and settle in any part of the territory of India. 19 F को ओमिटेड कर दिया गया, हटा दिया गया। 19 जी में आता है आपका freedom to practice any profession, career और एनी ऑक्यूपेशन, ट्रेड और यूनियन। तो ये आपके 19 जो हमारा आर्टिकल है उसके पार्ट्स हो जाएंगे जो आपको याद रखने हैं, आगे के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ई बुक बाय करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप करंट अफेयर वाली ई बुक को ज़रूर बाय कर लें, उसमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी है जिसमें कुछ स्टैटिक के पॉइंट्स भी आपको मिल जाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ई बुक आपके रहने वाली है आगे एग्जाम्स के लिए भी, और अगर आप किसी और एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तो आप इसको ज़रूर एक बार चेकआउट करें। धन्यवाद।